बड़ी ख़बर आपको बता दे मुजफर नगर से है जहां पर प्रियंका गांधी पहुच गई है कॉंग्रेस के किसी नेता ने प्रश्रासन को नहीं दी है यारे कि अचानक ही ये पूरा जो मुलाकात का जो वक्त है जो जगे हो यहाँ पर डैक की गई है लेकिन कानोकान खबर इसकी प्रश्रासन को नहीं लगी तो आपको बता दे C.A. हिंसा में मारे गए लोगों के परिज परिवार को और उसमें कहा गया था कि हम आपके साथ है लेकिन इस बीच बड़े खबर ये कि मुझदफर नकर प्रयांका गांधी पहुँच चुकी है और अचानक पहुची है हिंसा पिडित लोगों से मिलने के लिए नूरा के परिवार से बताया जा रहा है मुलाना असद रजा जिनके घर पर पहुची है और इसकी जानकारी प्रशासन को नहीं दी गए तो इससे पहले लखनव का दौरा भी जब उनका हुआ था तो इस बीच जो सुरक्षवा घेरा उनका बनाया गया था उसको तोड़ती भी अलग से वहाँ पर जाते भी दिखाई दी थी आने जाने की कोई जानकारी प्रशासन को दी ही नहीं गई है तो अचानक मुदफर नगर पहुची है प्रयांका गांधी और अगर एक तरफ देखा जाए तो राज़त्तान की कोटा में जिस सरह से मामला सामनी आया है लगातार मौतों का जो आखड़ा है वो हर एक दिन स्पी सुप्रीमों ने उनको घेरा भी है कि आखरकार की क्या से ये विरोध प्रदर्शन में हुए पिड़तों से मुलाकात करने के लिए ही वो जा रही है क्या ये सिर्फ यूपी की बोट बैंक को लेकर ही है या फिर सच में सांतुना जिता रही है और अगर सच में सांतु चानक पहुंची है जिसकी जयानकारी किसी को नहीं मिली है तो नूरा के परिवार जो एक हिंसा में बारे गए उन्हीं के परिवार से उनको सांतुना देने ओन्ने डार्नस बधाने के लिए प्रियांका गकान्दी मुझफवर नगर पहुंची है लेकिन अब सवाल कई प्रियंका गादी की मुझफवर नगर जाने को लेकर उठ रहे हैं सबसे पहला सवाल ये कि आखरकार इस बात की जानकारी प्रश्यासन को क्यों नहीं दी गई है तो अचनक कैसे ये प्लान बना और राकरकार इतना फोकस YUP को लेकर क्यों राजस्थान की कोटा को लेकर क्यों नहीं क्योंकि अगर वहाँ पर देखे तो वहाँ पर भी स्तिती बेहद ही घंभीर है खुद राजस्थान में कॉंग्रोस की सरकार है तो ऐसे में इस सवाल उठ रहे है और प्रमोट तिवारी हमारे साथ कॉंग्रोस की नेता यहाँ पर जुड़ गये है प्रमोट जी भागवत स्वागत आपका लेकिन सवाल यहाँ पर आप पर यही एक उठ रहा है आपकी पाती पर उठ रहा है और से साथ ही कॉंग्रोस की मासेचीव प्रयांका गांधी पर कि आखिरकार यूपी को लेकर इतना चिंता जनक वो क्यों हो रही है आखरका राजिस्थान के कोटा को लेकर क्यों नहीं क्या ये देखा जा रहा है कि कौन सी जादियां एहमियत रखता है प्रदेश देखे श्याद आपको मालूम नहीं है या जो इस सवाल उठा रहे हैं उनको नहीं मालूम है मैं इसके तत्पस कर दूँ अखिल वारती तौंग्रेश कमेटी की महासर जीमन से एकादाती और उनके पास तबहार चार्ज उत्रपदेश का है तो और निश्यत रूप से उत्तरपदेश में जो भी घटा होती हैं जहां भी तिखी के आख म्यासू हो फिरा मोंतर्थ हो संगठन्थ हो अच्छा करकम हो तुखी करकम हो वहां सबसे पहले पहुंचने की जिम्मदारी आदानिया प्रेंकाजी की है और वो इस जिम्मदारी को वखूबी निहारी सबस्तात्र हो चाहे मेरट हो चाहे बिज़ार हो नकलो हो सब देखे जामीरी उन्हाओ की पिरता दियाबाद काई जहां तक सवाल राजस्थान के प्रभारी शिरी पांडे जी है हमारे और वो महां होआए हैं हमारे स्वास्पन्ती जी यह उनकी चिंदा कभी जह है प्रेकाजी के कारेविभाजन में उत्र रुदेज है राजस्थान में प्रमोज जी क्या आप में सवाल कर सकती हूं लेकिन क्या इंसानियत के नाते यहां पर एक ट्विट नहीं किया जा सकता था एक बयान नहीं दिया जा सकता था क्या कॉंग्रिस पार्टी में एक दारह हां पर बना दिया गया है कि अगर आपको यूपी का प्रभार दिया गया है तो आप यूपी की बात करिए बस यूपी में घूमिये और यूपी में ही मुलाकातों का सिलसला जारी रखिये या फिर आप अपनी पार्टी लाइन से इतर या फिर आप किसी पर कुछ कमेंट ही नहीं करना चाहते जबकि राजिस्तान की कोटा का मामला इतना समय दंशील है आपके खुद की सरकार है तो थोड़ा बहुता वक्स रिखाया है फिले धन्यवाद, आप शयाद में पूरे ट्वीट उनके पालोई करती है, जहां कहीं भी पेश में कभी ऐसी को बात आती ही, लिए तूप सुगो, उस पर अपना सवाल, अपना तूप जाहिच करती है, अभी तक आपको यह था कि वह वहां कि भी जा रही, जो मैंने अस्पस कर दिया, तो ट्वीट के आप आ लेंगे, तो जहां तक सवाल है, हमारी अखिन भार्षी, राज़्टी कॉंग्रेश की राज़्टी है, आदा नी सुझे गांदी जी ने, सिर्फ ट्वीट नहीं किया है, तमन किया है, और बुला कर अरे सर, प्रमोज जी, आप अभी भी नहीं समझे, हम प्र्यांका गांदी की बात कर रहे हैं, रोकना चाओंगी, कैलाज विजवर्गी जे जुड़ गए है, राश्ट महा सचीव विजवपी के, कैलाज जी, प्रमोज जी का ये साफ कहना है कि क्यूंकि जिम्मेदारी प्र के जिम्मेदारी को नहीं भा रहे हैं, वो उस पर कुछ कमेंट नहीं करेंगी, कैलाज जी आपको वाज मिल पा रही है, चले लगता है संपर्ख उनसे यहाँ पर कट गया है, कैलाज विजवर्गी एक बार फिर से कोशिश करेंगे उनसे यहाँ पर जुड़ने की, लेकिन बयान यहाँ पर आपने कॉंग्रेस पार्टी के एकनेता प्रमोत तिवारी का यहाँ पर सुना, जिन्हों ने यह साफ कहा जब उनसे पूछा गया कि आखरकार राजिस्थान के कोटा के मामले को लेकर क्यों सबेंदर्ण श्रीलता यहाँ पर नहीं दिख रही है प्रियंका जाया कुछी कि आप अभी भी नहीं मानेंगी कि शायद कुछ तो यहाँ पर बयान यहाँ पर आना चाहिए, था प्रयंका गांधी का सर आपको शायद आकरा तो पताई होगा आप जिस तरह से मुझे ग्यान दे रहे हैं आपको मुझे ज़ादा ग्यान है आपको आकरा तो बखुबी पताई होगा तो ऐसे में फर्ज नहीं बनता है कि एक समेधन शीलता या एक धांडस एक सांतुना के तौर पर पर परिवार से एक बात बहुत असपस कहना कहता हूँ भारती रास्टी कॉंग्रेस के अट्यक्ष आदर्णिया सुनिया जाती हैं सिर्फ जिंदा ही नहीं बेच्टी है बुला कर फोन पर बाती किये हैं उन्होंने राज़तान के मुक्वंती से यही नहीं उन्होंने अविदास पांडे ज है कि समय एक बहुती अनभवी और संबेल स्वाधिया सोक वहलोगी है वहां के हालात पर पूरी तरह नजर रखे हुए हैं और फारण पूल पर इसी तरीके से क्योंकि संख्या पर हमने यादे एक बच्चे की मौती पीड़ा दयक है दुखदाई है और हमें दुख है हम सब संबित पात्रा जी बीज़ेपी प्रवक्ता हमारे सा जुड़ गए है संबित जी ये आपने बयान यहाँ पर सुना होगा प्रमुति वारी का नहीं सुना तो बता देती हूँ उनका कहना है कि कॉंग्रिस का एक दाइरा है अगर प्रयंका गांधी यहाँ पर राजिस्थान का जिक्र नहीं कर सकती है सिर्फ यूपी का जिक्र कर सकती है एक कही ना कही लाइन खीच दी गई है कि आप किसी और प्रदेश का जिक्र नहीं करेंगे चाहे मामला कितना भी गंबीर हो कितना भी समविधन शील समिजी आवाज मिल पारी आपको तो चलिए कोशिश करेंगे फिर से संपर्ख करने की क्योंकि ये मामला बेहती समिदल श्रील है विपक्ष जो सरे से लगातार अब तक सरकार को घेर रहा था अब कहिना का एक बड़ा मुद्ध है हाँ पर सरकार को मिल गया है विपक्ष को घेरने को लेकर क्योंकि CAA को लेकर जिस तरह का विरोध प्रदर्शन हो रहा था और सरकार को लेकर जम कर घेरा जा रहा था उसी पर अब जब पीडितों से मुलाकात करने के लिए प्रयांका गांधी यूपी के हर एक जगे का दौरा कर रही है और अचानक पहुच रही है प्रशासन को इसकी जानकारी नहीं दी जा रही है तो ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या सिर्फ नजरे यूपी को लेकर ही टिकी है क्योंकि आपने शायत सवाल ना सुना हो क्योंकि मैं सुनिय गांधी का जिक्र तो कर ही नहीं रही हूँ सिर्फ प्र्यांका गांधी का जिक्र कर रही हूँ क्योंकि जो लगातार यूपी में जा रही है पीडितों से मिल रही है मैं आपके सवाल का जो आप समझने की पोशिश करें न आपको मैंने बताया कारे विभाजन है उत्तर प्रदेश के बारे में प्रियंका जी देखी है और वहां वो अपने जाइट का निर्वार कर रही है जहां तक सवाल राजिस्तान का है वहां विभाजने जी प्रभारी है और वो लगातार वहां पर उते हुए है प्र राज्टी अधर्श हमारी आदेनी सूले ग्राजी निकेर वारे में बताया उन्होंने सब चित्रा ही नी पच्की कड़े मेर्वेश दिये हैं कि बच्चों के बारे में सिमारदारी हो देखा जाए अब हमारी राथ्य आत्याश्वी बोल चुकी, महामंत्री बोल चुकी, सब लोग तो चिता प्रेक्ट कर चुकी हैं, तो अब आप कहना क्या चाहती है, कि मतलब जो उत्ता परदेश का परवारी है वो राजिस्टान के बारे दियो है, चारिवी भाजन का को मतलब नहीं है चलिए बहुत भूद धन्यवाद आपका हमारे साथ जुनने के लिए और अपनी बात यहाँ पर रखने के लिए, जो कि कही ना कहीं, कॉंग्रेस शायद अपनी बातों को लेकर स्टैंड नहीं रख पाती है, और यह समझ नहीं पाती है कि शायद वक्त के साथ साथी बयान भ बदलने चाहिए और इसके साथी एक समीधन शीलता कम से कम उस खबर को लेकर होनी चाहिए, जहां पर खुद कॉंग्रेस की सरकार हो